आज के Kurti Cutting Lecture में 19 नंबर से शुरू करेंगे। शोल्डर कटिंग का सीधा मार्क से अंदर की तरफ डेढ़ इंच का मार्क करें और शोल्डर की सिलाई से यह मार्क को जोड़ते हुए आर्म कर्व स्केल से गोलाई वाला शेप का मार्क करें। यह आगे का आर्महोल का मार्क है। ड्राफ्टिंग में समझे, ये शोल्डर का कटिंग मार्क है, वहाँ से डेढ़ इंच अंदर की तरफ मार्क करना है और उसके बाद शोल्डर का सिलाई मार्क से यह डेढ़ इंच वाला मार्क को जोड़ते हुए ये आर्म कर्व स्केल से गोलाई वाला शेप का मार्क करना है। ध्यान रखिए यहाँ पर गोलाई वाला शेप है, ये सीधा स्केल इस तरफ रखते हैं तो देखिए यहाँ पर कितना अंतर है। यहाँ पर गोलाई वाला शेप होना ज़रूरी है, इसलिए इस प्रकार से आपको सीधा मार्क नहीं करना है, क्योंकि इस तरह से सीधा मार्क करेंगे फिर यहाँ से गोलाई देंगे तो यहाँ आर्महोल की तरफ यहाँ पर झोल आने की समस्या ज़्यादा रह जाएगी। अब यहीं से डेढ़ इंच का मार्क करना है। अब आर्म कर्व स्केल से इस तरह से गोलाई शेप का मार्क करना है। शोल्डर का सिलाई मार्क से जोड़ते हुए मार्क करें। अब नेक्स्ट पॉइंट 20 नंबर में लिखा है, कॉर्नर से एक से 1.25 इंच की दूरी पर मार्क करके आगे का आर्महोल के लिए गोलाई करना है। ड्राफ्टिंग में देखें ये कॉर्नर बना है, वहाँ से 1 से 1.25 इंच की दूरी पर ऐसा मार्क करना है और उसके बाद आर्म कर्व स्केल से इसे गोलाई शेप का मार्क करना है। यह कॉर्नर से कम से कम 1 इंच का मार्क होना ज़रूरी है। अगर Armhole Round का नाप बढ़ता है तभी यहाँ पर आप सवा इंच तक ऊपर की तरफ से Armhole Round का मार्क कर सकते हैं। Armhole Round का मार्क के लिए ये साइड पार्ट की सिलाई से यहाँ तक जितना नाप आया है, जैसे two point seven five one point, तो उतना ही नाप का यहाँ पर मार्क करना है। अब ये 1, 2 और ये 3, ये तीनों मार्क को मिलाते हुए ये गोलाई शेप का मार्क करना है। यहाँ पर मार्क करते वक्त ये एक पॉइंट ऊपर की तरफ राउंड बना है। अगर इस तरह यहाँ 1 इंच की तरफ इसको मिलाने जाए तो यहाँ पर टच हो रहा है, इसलिए यहाँ पर जितना गैप है उसके अनुसार यहाँ राउंड का नाप किया जाएगा। अब नेक्स्ट पॉइंट 21 नंबर में लिखा है, आगे का आर्महोल की गोलाई के लिए आर्म कर्व स्केल की गोलाई वाला शेप से मार्क करें और आगे का Armhole Round चार्ट के अनुसार शोल्डर की सिलाई से अपर चेस्ट का चौथा भाग की सिलाई तक किया गया Armhole Round का माप चेक करें कि यह माप सही है या नहीं। कंस में लिखा है आगे का Armhole Round सही हो तभी पीछे का Armhole Round का मार्क करें। यहाँ पर हमने Armhole Round का मार्क कर दिया है। अब शोल्डर की सिलाई से अपर चेस्ट की सिलाई मार्क तक ये Armhole Round को हमें मापना है। ये Armhole Round का नाप कितना होना चाहिए उसके लिए ये आर्महोल चार्ट में समझना है। यहाँ पर लिखा है यह चार्ट जिस अपर चेस्ट राउंड का चौथा भाग किया हो वही माप से देखना है। अपर चेस्ट का चौथा भाग यानी ये सवा नौ इंच है, तो ये सवा नौ इंच यानी 37 का चौथा भाग किया है, हमने 35 इंच का चौथा भाग नहीं किया है, तो हमें यहाँ पर 37 इंच देखना है। 37 के बाजू में लिखा है सवा आठ इंच फ्रंट Armhole Round, तो शोल्डर की सिलाई से नापना शुरू करना है। इस तरह यहाँ पर आधा आधा इंच पर ऐसे उंगली रखकर नापना शुरू करें।
तो देखिए यहाँ पर सवा आठ इंच आ गया है, तो ये परफेक्ट है। अगर यहाँ पर कम या ज़्यादा नाप आया हो तो क्या करना चाहिए उसके लिए भी हम प्रैक्टिकल समझेंगे। अब नेक्स्ट पॉइंट समझते हैं। बाईस नंबर में लिखा है, सबसे पहले छः नंबर में कच्चा सीधा मार्क किया हुआ है, वहाँ आर्म करवा स्केल का गोलाई वाला शेप से मार्क करें। ड्राफ्टिंग में देखें तो यहाँ पर छः नंबर वाला जो कटिंग मार्क पहले किया था ये वाला, वहाँ से ये गोलाई वाला शेप का मार्क करना है। आर्म करवा स्केल से शोल्डर की सिलाई से यहाँ पर स्केल को रखते हुए मार्क करना है। इस तरह ये गोलाई शेप में मार्क होगा। एक्रोस मेजर का नाप लिया हो तो यहाँ पर उसका मार्क करना है और उसी के अनुसार आगे का और पीछे का Armhole Round कर सकते हैं। फ्रंट एक्रोस का मेजर देखें तो साढ़े चार इंच पर पौने तेरह इंच नाप है, तो यहाँ पर पौने तेरह का आधा सवा छः और एक पॉइंट बनता है, तो ये रेडी मार्क बनता है। और कटिंग के लिए zero point two five one point अलग से नाप बनता है, तो उसी के अनुसार यहाँ पर ये कटिंग Armhole Round बना है। अब बैक पार्ट का एक्रोस मेजर देखे 14.75 इंच है, यानी उसका आधा सवा सात और एक पॉइंट नाप आएगा, तो ये सिलाई मार्क है। और यहाँ पर zero point two five one point ये कटिंग मार्क बनता है। तो इसके अनुसार यहाँ पर आपको शेप करना होता है। अब यहाँ पर हमें गोलाई वाला शेप का मार्क करना है, तो साइड पार्ट की सिलाई से यहाँ तक जितना नाप आया है उतना ही नाप का अंतर यहाँ पर करना है। अब यहाँ से ये गोलाई वाला शेप का मार्क करना है। इस तरह यहाँ पर फ्रंट आर्महोल और बैक आर्महोल का नाप हो जाता है। अब बाईस नंबर में कंस में लिखा है, अब बॉडी Armhole Round का माप चेक करें। मेजरमेंट चार्ट में देखें बॉडी Armhole Round का नाप है सोलह इंच। तो वैसे हमने यहाँ पर अपर चेस्ट में तो लूजिंग ऐड किया है, जितना ज़्यादा लूजिंग रखेंगे उतना ही बॉडी Armhole Round का नाप भी ढीला आएगा। जैसे ब्लाउज में आधा इंच या जीरो लूजिंग से बनाया जाता है तब बॉडी Armhole Round का नाप वहाँ पर परफेक्ट होना ज़रूरी रहता है। लेकिन यहाँ पर अपर चेस्ट में ज़्यादा लूजिंग हुआ है, इसके कारण बॉडी Armhole Round भी ज़्यादा हो सकता है। लेकिन हमें ये बॉडी Armhole Round इसलिए चेक करना है कि इतना नाप करने के बाद भी बॉडी Armhole Round का जो बॉडी मेजर का नाप है वो कम तो नहीं हो रहा। तो zero point two five and one point का सिलाई का मार्क करके बॉडी Armhole Round का नाप चेक करें। शोल्डर की सिलाई से नापना शुरू करना है। आठ इंच और एक पॉइंट।
यहाँ पर सत्रह इंच नाप आया है। बॉडी Armhole Round सोलह इंच है, लेकिन यहाँ पर एक इंच लूज बना है। तो एक इंच लूज बनने की वजह है यहाँ पर अपर चेस्ट में दो इंच लूजिंग। इसके लेक्चर में हमने स्पेशल Armhole Round के बारे में समझाया है, तो इसका ही आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करना है। खास करके फ्रंट Armhole Round चार्ट के अनुसार ये फ्रंट Armhole Round का कटिंग मार्क मिलना बहुत ज़रूरी है। अब नेक्स्ट लेक्चर में हम तेईस नंबर से शुरू करेंगे। आज का ही आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद।